हेलो स्टूडेंट्स, मैं Anjali Payal स्वागत करती हूँ आपका आईसीटी वर्चुअल क्लासरूम देहरादून से। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे और अपनी लाइफ में बहुत बेहतर कुछ कर रहे होंगे। आज हम बात कर रहे हैं क्लास टेंथ के साइंस की, और जैसा कि आप लोग जानते हैं प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर और जो भी आपके क्वेश्चन पेपर्स हैं उनको हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। उसी श्रृंखला में आज हम एक प्रतिदर्श प्रश्न पत्र लेकर चल रहे हैं जो कि 2024 के लिए बना है, यानी सैंपल पेपर जो है 2024 का आपका साइंस का। और उस साइंस के पूरे प्रश्न पत्र में हम केमिस्ट्री के जो भी क्वेश्चंस हैं उन पर बात करेंगे और केमिस्ट्री के क्वेश्चंस के आंसर्स जानेंगे। ओके, ये सैंपल पेपर आपका कुछ उसी प्रकार से होता है जैसा आपका आता है क्वेश्चन पेपर, ठीक है। सबसे पहले वही डायरेक्शंस जो भी आपको दी गई हैं, निर्देश दिए गए हैं, उनको अच्छे से आप लोग पढ़ लेंगे, ठीक है ना। जो भी उसमें कहा गया है कि कितने प्रश्न आपको करने हैं, कौन से अगर खंड बताए गए हैं उसमें कितने प्रश्न हैं, कौन से प्रश्न कितने मार्क्स का है। बेसिकली इस पर आपको ज़्यादा फोकस करना है कि कौन सा क्वेश्चन आपका कितने मार्क्स का है, क्योंकि जो प्रश्न के आगे नंबर लिखे गए होंगे कि ये प्रश्न इतने नंबर का है, तो आपको उतनी ही, आप बोल सकते हैं उतने ही शब्दों में या उतने ही लाइंस में अपना आंसर को लिखना होता है, ठीक है ना। प्रश्न नंबर एक है आपका। इस प्रश्न के प्रत्येक खंड के उत्तर में चार विकल्प दिए गए हैं, सही विकल्प अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए, ठीक है। पहले हम सैंपल पेपर में जितने भी क्वेश्चंस आए हैं एक बार उनको देख लेंगे, उसके बाद हम एक एक करके हर प्रश्न के आंसर पर बात करेंगे। तो ये पहला जो क्वेश्चन है बेसिकली इसमें आठ खंड जैसे यहाँ पर बताए गए हैं और हर एक खंड में जो प्रश्न है आपका वो बहुविकल्पीय प्रश्न, ठीक है, क्योंकि चार विकल्प दिए गए हैं, मल्टीपल चॉइस जिसे आप कहते हैं, तो उनमें से चॉइसेस जो दी गई हैं उनमें से कोई एक ऑप्शन करेक्ट होता है आपका, वही करेक्ट ऑप्शन आपको अपनी आंसर शीट में लिखना है, ठीक है ना। So four options are given in each part of this equation, this question. Write the correct answer in your notebook. Okay, so क पहला खंड है जो इसका प्रश्न नंबर एक का पहला क, एथेन में कार्बन परमाणुओं के मध्य सहसंयोजक आबंधों की संख्या है। एथेन एक आपका कार्बन का यौगिक है, हाइड्रोकार्बन जिसे आप कहते हैं।
दो कार्बन और छह हाइड्रोजन है इसमें जो आपस में सहसंयोजी बंधों के द्वारा जुड़े गए हैं। तो कितने सहसंयोजी आबंध है वहाँ पर, ये प्रश्न ये पूछ रहा है। और ऑप्शन है आपके पास एक, दो, तीन, चार, ठीक है ना? एथेन में कितने सहसंयोजक आबंध की संख्या है? The number of covalent bonds between carbon atom in ethane. Ethane में कार्बन के मध्य, कार्बन परमाणुओं के मध्य, ठीक है ना, कितने सहसंयोजक आबंध है, तो वो आपको बताना है। ख है आपका, कौन सी धातु हथेली पर पिघल जाती है? कौन सी धातु आपकी हथेली पर पिघल जाती है? सोडियम, सीजियम, मैग्नीशियम और लिथियम, ठीक है। Which metal does, which metals on the, which metal melts on the palm, okay. कौन सी धातु हथेली पर रखने पर, यानी धातु आपने निकाली कहीं से और जैसी हथेली पर रखी वैसी वो मेल्ट होना शुरू कर दिया, ठीक है। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर दो जो है, कोई विलयन नीले लिटमस को लाल करता है, इस विलयन की प्रकृति क्या होगी, ठीक है। A solution turns blue litmus red, what will be the nature of this solution, okay. Then पीतल के मुख्य अवयवों के नाम बताइए। अवयव यानी कि घटक, किस किस से मिलकर के आपका पीतल बन रहा है, ओके। तो name the main components of brass, okay. दो धातुओं के नाम बताइए जो प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती हैं। Name two metals which are found in free state in nature, okay. प्रश्न संख्या सात केमिस्ट्री से ही है, एक इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है? What is the magnitude of the charge of a single electron, ठीक है ना। देन रेफ्रिजरेटर में प्रयुक्त किए जाने वाले कृत्रिम संश्लेषित रसायन का नाम लिखिए। What is the name of artificially synthesized chemical used in a refrigerator, okay. Then प्रश्न संख्या दस है, निम्नलिखित की इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना क्या होगी? What will be the electron dot structure of the following. First है आपका एच टू एस सूत्र वाले हाइड्रोजन सल्फाइड का, एंड सेकेंड है आपका एन टू सूत्र वाले नाइट्रोजन अणु का, ओके। इलेवेंथ क्वेश्चन है, उभयधर्मी ऑक्साइड क्या होते हैं? उभयधर्मी ऑक्साइडों के दो उदाहरण दीजिए। कहीं कहीं पर लिखने में जो आपका टाइपिंग में मिस्टेक हो सकती है, जैसे हिंदी में, तो वो आप लोग करेक्ट कर लेंगे, ठीक है ना। कुछ कुछ बता दिया जाएगा। What are ampho, जैसे दीजिए आपका यहाँ पर लिखा गया है तो ये गलत लिखा गया है। What are amphoteric oxide, give two example of amphoteric oxide, okay. Then twelfth question है, भर्जन तथा निस्तापन में उदाहरण सहित अंतर लिखिए। Differentiate between roasting and calcination.
क्वेश्चन नंबर थर्टीन, स्वपोषी तथा विषमपोषी में क्या अंतर है? प्रत्येक का उदाहरण दीजिए। What is the difference between autotrophs and heterotrophs, give example of each. ये आपका बायो का क्वेश्चन है, स्वपोषी तथा विषमपोषी वाला। फोर्टीन क्वेश्चन भी आपका बायो का है, बायोलॉजी का, जीव विज्ञान का। पादप उदक का नाम लिखिए जो पौधों में भोज्य पदार्थ का वहन करता है, पौधों में जल व खनिज लवणों का वहन करता है। फिफ्टींथ क्वेश्चन आपका फिजिक्स से है, यानी भौतिक विज्ञान से। सिक्सटीन क्वेश्चन आपका केमिस्ट्री का है, क्या होता है जब आपको केवल रासायनिक समीकरण इसके लिए लिखनी है, विरंजक चूर्ण तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से क्रिया करता है, तो इसके लिए आपने सिर्फ इक्वेशन लिख देनी है, आपकी जो भी अभिक्रिया के लिए समीकरण आएगी वो लिख देनी है। सेकेंड है आपका सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को गर्म किया जाता है और गर्म करने पर क्या होगा। थर्ड है आपका एथेनॉल को सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ 443 केल्विन तापमान पर गर्म किया जाता है। Ethanol is heated with concentrated sulphuric acid up to 443 kelvin. Okay, इसके और में आपको क्वेश्चन दिया गया है, समीकरण को संतुलित कर, संतुलित करना है आपको। Right balance chemical equation, aluminium की रिएक्शन हो रही है सी you C L two के साथ और एल्यूमिनियम का क्लोराइड बन रहा है, साथ में आपकी कॉपर अलग हो रही है। इसके अलावा N A O H, H two S O four आसपास में रिएक्ट करें, N A two S O four और एच टू ओ बन रहा है। थर्ड है आपका सोडियम जो है ऑक्सीजन से एक क्रिया करके एन ए टू ओ बना रही है। सेवनटीन्थ आपका है कारण बताइए, गिव रीजंस। फर्स्ट, प्लेटिनम, सोना तथा चांदी का उपयोग आभूषण बनाने में किया जाता है। सेकेंड है आपका सोडियम को मिट्टी के तेल में डुबो कर रखा जाता है, तो ऐसा क्यों होता है। थर्ड है आपका जब लोहे की कील को कॉपर सल्फेट विलयन में डाला जाता है तो विलयन का रंग हरा हो जाता है, तो इसका कारण बताना है कि विलयन का रंग जो है वो हरा क्यों हो रहा है। ओके, ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन है आपका ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम तथा सूत्र लिखिए। Write the chemical name and formula of bleaching powder, विरंजक चूर्ण भी जिसे आप कहते हैं। सेकेंड है इसका कठोर जल को मृदु जल मृदु करने के लिए कि सोडियम यौगिक का उपयोग किया जाता है। With sodium compound is use for softening hard water. Third one is baking soda के दो उपयोग लिखिए। Write two uses of baking soda. And fourth आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस की जल से अभिक्रिया का समीकरण लिखिए। Write the reaction of plaster of Paris with water. Okay, इसके और में आपको दिया गया फर्स्ट अम्ल का जलीय विलयन विद्युत का चालन क्यों करता है। सेकेंड है ब्यूटेन के लिए आप कितने संरचनात्मक समावयव का चित्रण कर सकते हैं, प्रत्येक चित्रण कीजिए। किसी अम्ल, थर्ड है किसी अम्ल को तनु करते समय अम्ल को जल में मिलाया जाता है, ना कि अम्ल में जल को। ओके, ऐसा क्यों किया जाता है। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है आपका, जब ऑक्सीकरण तथा अपचयन दोनों अभिक्रियाएं साथ साथ होती हैं तो उसे रेडॉक्स अथवा उपचयन अपचयन अभिक्रिया कहते हैं। किसी रासायनिक अभिक्रिया में जिस पदार्थ का अपचयन होता है उसे ऑक्सीकारक कहते हैं, जबकि जिस पदार्थ का ऑक्सीकरण होता है उसे अपचायक कहते हैं। एक क्रियाकलाप जिसमें चाइना डिश में एक ग्राम कॉपर सल्फेट का विलयन गर्म किया जाता है तो यह काले रंग का हो जाता है। इस क्रिया के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए, ठीक है? तो ये आपका केस स्टडी का क्वेश्चन है। फ़र्स्ट है, चित्र देखकर अवलोकन कीजिए कि क्या होगा जब कॉपर पाउडर को चाइना डिश में गर्म किया जाएगा। चलिए फ़र्स्ट है इसका, चित्र देखकर अवलोकन कीजिए कि क्या होगा जब कॉपर पाउडर को चाइना डिश में गर्म किया जाएगा। सेकेंड है, उपरोक्त फ़र्स्ट किस प्रकार की अभिक्रिया है, अपने उत्तर की व्याख्या कीजिए, यानी क्या हो रहा है उसमें, ठीक है ना, वो आपको बताना है कौन से टाइप की रिएक्शन होगी। और थर्ड है, क्या होगा जब उत्पाद पर H2 gas प्रवाहित की जाती है। और फोर्थ है, अभिक्रिया थर्ड का रासायनिक समीकरण आपको देना है, ठीक है ना, यानी यहाँ पर क्या हो रहा है उसके लिए आपको इस वाले क्वेश्चन में अपनी इक्वेशन लिखनी है। तो ये पूरा आपका सैंपल क्वेश्चन पेपर हो गया। इसमें से हम एक एक करके सभी क्वेश्चंस के आंसर्स को जानेंगे। चलिए, पहला प्रश्न था आपका, ईथेन में कार्बन परमाणुओं के बीच सहसंयोजक बंधों की संख्या होती है, ठीक है ना। ईथेन आपका है क्या? पहली चीज, ईथेन है आपका C two H six. Ethane, ethane भी कहीं कहीं लिखा जाता है। कार्बन, कार्बन और इनके साथ जुड़े हुए हैं छह हाइड्रोजन, ओके। यहाँ पर छह हाइड्रोजन आप जोड़ लीजिए, दोनों पर तीन तीन कार्बन जोड़, तीन तीन हाइड्रोजन जोड़ लीजिए। अब एक एक वैलेंसी रह गई दोनों की, इनके बीच में क्या आ जाएगा, सिंगल बॉन्ड आ जाएगा। कुछ इस प्रकार से आपको ईथेन दिखता है। अगर आप टोटल कोवलेंट बॉन्ड की बात करते हैं, यानी कुल संख्या कितनी है सहसंयोजी आबंधों की, तो आपका, आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे होंगे कि कार्बन जो है हाइड्रोजन के साथ तीन और तीन छह बंध बना रहे हैं, ठीक है, और एक वो आपस में बना रहे हैं सात। तो टोटल नंबर अगर पूछा जाएगा कुल कितने सहसंयोजी आबंध हैं, तो वो आपके सात है, ठीक है। एथेन में कार्बन परमाणुओं के बीच, कार्बन परमाणुओं के बीच कितनी संख्या है, तो कार्बन कार्बन के बीच में तो ये एक ही बॉन्ड दिख रहा है आपको, और तो कोई है नहीं, तो सिंगल बॉन्ड आ जाएगा, ठीक है। ऑप्शन में भी आपको एक दो तीन चार ऐसे दिए गए थे, तो आपको एक लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर इथेन की संरचना में सात सहसंयोजक बंध होते हैं और कार्बन परमाणुओं के मध्य एक बंध होता है, ठीक है। यानी जो कार्बन के परमाणु है दो यहाँ पर, वो सिंगल कोवलेंट बॉन्ड के द्वारा, एकल सहसंयोजी आबंध के द्वारा जुड़े हुए हैं, ठीक है ना। तो ये आपका ईथेन के बारे में हो गया। ईथेन का कार्बन का परमाणु है, ईथेन में दो कार्बन के परमाणु हैं, दोनों एक सिंगल बॉन्ड के द्वारा जुड़े हुए हैं, इसीलिए उसको ईथेन भी कहा जा रहा है ना। चलिए इसको नोट करेंगे, फिर हम आगे चलेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग अपना देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, कौन सी धातु हथेली पर पिघलती है? हथेली पर पिघलने का मतलब हथेली पर रखने से, ठीक है ना। जैसे आप हथेली पे रखते हो उसको तो वो पिघलना शुरू कर देती देगी। हथेली का टेम्परेचर हमारा नॉर्मल टेम्परेचर ही होता है, इतना बहुत ज़्यादा टेम्परेचर तो होता नहीं है अगर हम अपनी बॉडी की बात करें तो। वहाँ पर अगर वो पिघल रही है, इसका मतलब धातु का मेल्टिंग पॉइंट क्या है, कम है, ठीक है ना। जबकि आपने जनरली धातु अधातु के केस में क्या पढ़ा था कि धातुओं के जो मेल्टिंग पॉइंट्स होते हैं वो बहुत हाई होते हैं, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर पे धातुएं आपका पिघलना शुरू करती हैं। लेकिन कुछ एक्सेप्शन में आप लोग पढ़ते हैं, कुछ धातुएं ऐसी होती हैं, कुछ धातुएं ऐसी होती हैं जिनके गलनांक व क्वथनांक उच्च होते हैं, ठीक है। सभी धातुएं ऐसी होती हैं, कुछ नहीं लिखेंगे, सभी धातुएं ऐसी होती हैं मुख्य रूप से। ऐसे लिखिए अधिकांश, ठीक है, जिनमें या ऐसा लिखिए व कुछ धातुओं के मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट निम्न होते हैं, अतः यह हथेली की गर्मी से भी पिघल जाते हैं, ठीक है। अब वो धातुएँ हैं कौन कौन सी, ठीक है। सीजियम की बात आप लोग करते हैं, गैलियम की बात करते हैं यहाँ पर, क्योंकि ऑप्शन में आपको सीजियम दिया गया था तो आप सीजियम लिख सकते हैं। गैलियम और सीजियम धातुएँ ऐसी धातुएँ हैं जिनका गलनांक बाकी धातुओं से बहुत कम है और इसी कारण इन्हें थोड़ी सी भी गर्मी मिलते ही यह पिघलने लगती हैं, ठीक है। चलिए चलिए नोट करिए जल्दी से। जैसे ये प्रश्न है आपका, ये उत्तर होगा, इस तरह से आप इसको लिखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक विलयन नीले लिटमस को लाल कर देता है, इस विलयन की प्रकृति क्या होगी, ठीक है ना। विलयन है आपका कोई और वो नीले लिटमस के संपर्क में आने पर उसका रंग जो है वो नीले लिटमस का लाल हो रहा है, तो कौन से विलयन ऐसे होते हैं जो नीले लिटमस के संपर्क में आने पर उसको लाल कर देते हैं। तो आपको पता है कि जब हम अम्लों की बात करते हैं तो अम्ल आपके ऐसे पदार्थ होते हैं या ऐसे विलयन होते हैं, ऐसी प्रकृति होती है अम्लों की कि वो नीले लिटमस के संपर्क में आने पर उसे लाल कर देते हैं, ओके। और विलयन की प्रकृति आपने बता दी, साथ ही अगर उनका पीएच मान की बात करेंगे तो वो सात से कम होगा पीएच मान, ठीक है ना। तो एक विलयन नीले लिटमस को लाल करता है, इसलिए वह विलयन अम्लीय होगा, और चूंकि अम्लीय विलयन का पीएच मान सात से कम होता है, ठीक है ना। और सात से कम जितने भी आपके सब्सटेंस आएंगे आप डायरेक्ट लिख सकते हैं कि सात से कम पीएच मान होता है तो वो नीले लिटमस को लाल करेंगे। वहीं सात से अधिक जिनका भी पीएच मान होगा वो लाल लिटमस को नीला करेंगे, ओके, यानी वो क्षारीय प्रकृति दिखाएंगे आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। पीतल के मुख्य घटकों के नाम लिखिए, यानी पीतल जो है, पीतल बेसिकली क्या है आपकी, एक मिश्र धातु है, ठीक है ना। और किस किस से बनी हुई है, तांबे और जिंक की बात हम लोग यहाँ पर करते हैं, जस्ता और तांबा उससे ये मिलकर के बनी हुई है, यानी कॉपर और जिंक जिसे कह रहे हो, ठीक है ना। तो पीतल क्या है आपकी, मिश्र धातु। मिश्र धातु क्यों बनाई जा रही थी? कुछ आपको बेसिक आपके उद्देश्यों को पूरा करने के लिए जब आप किसी धातु की बात कर रहे हैं कि हम उसको उपयोग में ला रहे हैं या फिर किसी भी प्रकार से वो किसी चीज़ से रिएक्ट कर रही है, तो हम क्या करते हैं, उसके साथ कोई और तत्व को ऐड कर लेते हैं जिससे कि उसके वांछित गुणों को हम प्राप्त कर सकें या बदल सकें, ठीक है ना, इस तरह से। तो मिश्र धातु बनाई जा रही है। और पीतल क्या है, मिश्र धातु है। और किस किस से मिश्र, मिक्सचर है एक तो किस किस का है, तांबे का है, कॉपर हो गया आपका, जस्ता, जिंक हो गया, इन दोनों का मिक्सचर है क्या, जो जिसको आप पीतल कह रहे हैं, ठीक है ना।
इसके अलावा कई सारे कांसे की बात करते हैं आप लोग, स्टील हो गया, ये सारी क्या है, ये सारे मिश्र धातु है जो दो या दो से अधिक तत्वों से या धातुओं से मिलकर बन रही है। ओके, चलिए चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। दो धातुओं के नाम बताइए जो प्रकृति में स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती है। स्वतंत्र अवस्था पे ध्यान देंगे, ठीक है ना। प्रकृति में तो आपकी सारी धातुएँ पाई जा रही है जनरली, किसी ना किसी रूप में पाई जा रही है। ज़्यादातर जब धातु का अध्याय आप पढ़ रहे थे, आपने बोला धातुएँ अपने अयस्कों के रूप में किसी ना किसी किसके साथ एक कंपाउंड फॉर्म में मिलती हैं। वहीं पर कुछ धातु धातुएँ ऐसी थी जिनको आप एज it is प्राप्त करते हैं अपने नेचर से या प्रकृति से, ठीक है। वो कौन कौन सी थी, उसमें आप सोने की बात करते हैं, प्लेटिनम की बात करते हैं। क्यों? क्योंकि इनकी अभिक्रियाशीलता बहुत कम है। ये क्रियाशील जो आपने रिएक्टिविटी सीरीज देखी थी, सक्रियता श्रेणी, उसमें सबसे नीचे आपने इन धातुओं को पाया था, क्योंकि इनकी अभिक्रियाशीलता बहुत कम है, इसीलिए ये किसी के साथ जुड़ के कंपाउंड फॉर्म में नहीं मिल रही है आपको, बल्कि ये स्वतंत्र अवस्था में अपने अकेले में आपको मिल रही है। बस आपको क्या करना है, थोड़ा सा उसको रिफाइनिंग वगैरह तो होगी, शोधन वगैरह होगा, उसके बाद यूज़ में लाएँगे, लेकिन कोई स्पेशल आपके लिए कोई मेथड यूज़ नहीं कर रहे हैं कि उसको उसके अयस्क से आपने क्या करना है, सांद्रित करना है या कैल्सिनेशन, भर्जन जो भी आपने पढ़ा था, निस्तापन हो गया, इन सब का प्रयोग नहीं किया जा रहा है वहाँ पे। तो दो धातुओं के नाम जो प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती है, सोना एंड प्लेटिनम। सोने का आपका ए यू है और वहीं प्लेटिनम का पी टी है सिंबल। ओके, चलिए नोट करेंगे इसे जल्दी से। इसके अलावा सिल्वर हो गया, मर्करी, कॉपर हो गया, ये सारी आपकी कम अभिक्रियाशील धातु है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक इलेक्ट्रॉन के आवेश का परिमाण आपको बताना है, मैग्नीट्यूड पूछा गया था आपको। आवेश आपको पता है इस पर निगेटिव चार्ज होता है, ठीक है ना। इलेक्ट्रॉन कैसा होता है, ऋणावेशित होता है, ऋणावेशित है, लेकिन उस कितना ऋणावेश है उस पर जब एक इलेक्ट्रॉन की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb का यहाँ पर उस पर क्या होता है, आवेश होता है। आवेश का मात्रा कुलम होता है। ओके, सी क्या है आपका, कूलम भी जिसको आप कहते हैं कूलम। ओके, इतना ही आवेश आपका किस पर, प्रोटॉन पर भी पाया जाता है। दोनों पर आवेश का मैग्नीट्यूड सेम होता है, लेकिन प्रोटॉन आपको पता है कैसा होता है, प्रोटॉन आपका पॉजिटिवली चार्ज होता है, यानी धनावेशित कण।
जब परमाणु की संरचना को हम लोग पढ़ रहे थे तो वहाँ पर बहुत अच्छे से हमने प्रोटॉन के बारे में पढ़ा था तो वही यहाँ पर है। इसके अतिरिक्त अगर इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान की बात करेंगे, बहुत छोटा कण है, सब एटॉमिक पार्टिकल की बात करते हैं ना, अवपरमाणुक कण है आपका प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, ठीक है ना? तो उस पर जो मास होता है आपका द्रव्यमान, वो कितना होता है बच्चे? वो आपका nine point one into ten to power minus thirty one K G आप जिसको पढ़ रहे थे। चलिए, ये प्रश्न होमवर्क के लिए नोट कर लीजिए। रेफ्रिजरेटर में प्रयुक्त कृत्रिम रूप से संश्लेषित रसायन का नाम क्या है? इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर मैंने आपको चूँकि बहुत सारे कंपाउंड के बनाए, बताए थे, इन दोनों कंपाउंड के भी मैंने आपको बताया था। H2S हो गया, हाइड्रोजन सल्फाइड जिसे कहा जाता है, और N2 हो गया, ठीक है। H2S को किस प्रकार से लिखते हैं? इस प्रकार से लिखेंगे, और N2 di nitrogen भी जिसे कहते हैं। दो नाइट्रोजन के परमाणु आपस में ट्रिपल बॉन्ड के द्वारा जुड़े हुए होते हैं, ठीक है ना। त्रिसहसंयोजी आबंध में हमने इसका उदाहरण पढ़ा था। इसके अलावा हाइड्रोजन सल्फाइड H2S, जहाँ पर एक सल्फर का परमाणु दो हाइड्रोजन के परमाणुओं से जुड़ा हुआ था, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इसको बनाएँगे। इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना, बीच में सल्फर आ जाएगा आपका, सल्फर के जो छह परमाणु, छह इलेक्ट्रॉन होते हैं बाह्यतम कोश में, वो आप दिखा देंगे, और एक की शेयरिंग वो हाइड्रोजन के साथ करेगा, एक की शेयरिंग वो दूसरे हाइड्रोजन के साथ करेगा। इसी प्रकार से नाइट्रोजन में आपके बाह्यतम कोश में उसके पाँच जो भी क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन होंगे, और उनकी वो साझेदारी करेंगे आपस में, तीन तीन इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी होती है, ट्रिपल कोवलेंट बॉन्ड वहाँ पर फॉर्म होता है। तो इस प्रकार से आप H2S और डाई नाइट्रोजन का बना लेंगे। ये भी होमवर्क में। उभयधर्मी ऑक्साइड बहुत अच्छे से मैंने आपको समझाया है, 2022 के प्रश्न पत्र में पूछा गया है, 2023 का जो प्रश्न पत्र हमने हल किया था उसमें यह प्रश्न आया था। तो ये प्रश्न क्योंकि सैंपल पेपर लेके चल रहे हैं, इसमें भी ये पूछा गया है प्रश्न, तो इसको भी आप अच्छे से उसी प्रकार से लिखेंगे। कुछ भी नहीं है उभयधर्मी ऑक्साइड, धातुओं के ही ऑक्साइड है। जिन धातुओं के ऑक्साइड को आप क्षारीय प्रकृति का बोल रहे हैं कि वो अम्ल से अभिक्रिया करके लवण और जल बना रहा है, वहीं कुछ धातुओं के ऑक्साइड ऐसे होते हैं जो अम्लीय प्रकृति भी दिखाते हैं, यानी क्षार क्षारीय प्रकृति तो दिखा ही रहे थे कि अम्ल से अभिक्रिया करके लवण और जल बना रहे हैं, लेकिन अम्लीय प्रकृति कैसे दिख रही है कि वो क्षार से अभिक्रिया कर रहे हैं तो लवण और जल बन रहा है। तो इस तरह से अगर वो अम्लीय और क्षारीय दोनों प्रकृति दिखा रहे हैं तो उनको एम्फोटेरिक ऑक्साइड यानी उभयधर्मी ऑक्साइड आपका कहा जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप इस प्रश्न का उत्तर लिख लेंगे। तो ये भी आपका होमवर्क का प्रश्न, नोट करेंगे इसे जल्दी से।
और उदाहरण भी आपको देने हैं। तो मैंने जिंक और एल्यूमिनियम का आपका एग्जाम्पल दिया था कि दोनों के ऑक्साइड यहाँ पर कैसे हैं, उभयधर्मी ऑक्साइड है। और दो जब चैप्टर पढ़ रहे थे तो मैंने दोनों की रिएक्शन भी आपको दिखाई थी, दोनों की रिएक्शन बताई थी कि एसिड के साथ कैसे हो रही है उनके ऑक्साइड की और बेस के साथ कैसे हो रही है, ठीक है, और किस प्रकार के सॉल्ट और वाटर आपका किस तरह से फॉर्म हो रहा है। ये क्लियर है? चलिए, तो मैं उम्मीद करती हूँ आज का सेशन आप लोगों को समझ में आया होगा। आज के सेशन में हमने उत्तराखंड बोर्ड का जो सैम्पल पेपर है 2024 का, वो यहाँ पर देखा पूरे प्रश्न पत्र में। रसायन विज्ञान वाली शाखा से आपके क्या-क्या प्रश्न पूछे, तो मैं उम्मीद करती हूँ आज का सेशन आपको अच्छे से समझ में आया होगा। आज के सेशन में हमने 2024 का जो सैम्पल पेपर है उत्तराखंड बोर्ड का वो देखा, उसमें रसायन विज्ञान शाखा से जो भी प्रश्न पूछे गए हैं उन पर हम लोगों ने बात की है। एक एक करके हम सब प्रश्नों के हल और उत्तर जान रहे हैं, किस प्रकार से आपको उत्तर लिखना है। बाकी आपका कोई भी डाउट होगा, क्वेश्चन होगा तो आने वाले सेशन में आप लोग पूछ लेंगे। अपने आने वाले सेशन में इसी को आगे कंटिन्यू करेंगे और तब तक के लिए आईसीटी वर्चुअल क्लासरूम से जुड़ने के लिए धन्यवाद।